नमस्कार दोस्तों दोस्तों आजम आपको बताएंगे कच्चे दूद से पाएं दुलन जैसा निखार दोस्तों पुराने समय में तो साही महिलाएं दूद के सनान किया करती थी कच्चा दूद सहरे के लिए काफी अच्छा होता है आप इसे क्लिंजर के तौर पर या फिर ब्लीचिंग के तौर पर प्रियोग कर सकती है इसे रैगूलर चैरे पर लगाने से आपके चैरे के दाग, धबे जाईया और जुड़ियां भी दूर हो सकती है घर में अगर फ्रिज में थोड़ा सा कच्चा दूद रखा हो तो उसे आप रोजाना क्लिंजिंग के तौर पर या फिर बेसन में डाल कर फेस पैक बना कर यूज कर सकती है अगर आप इसे रोजाना लगाएंगी तो एक हफ़ते के बाद आपका चैरा काफी सुन्दर दिखने लगेगा तो आईए जानते हैं कि आप भी दूद की मदद से अपनी सुन्दरता किस तरह से निखार सकती है दूद एक बहुती अच्छा फेशल क्लिंजर है बस कॉटन बॉल को दूद में डिप करें और उसे चैरे को साफ कर लें उसके बाद चैरे को पानी से धोलें तो अब रोजाना दूद को चैरे को साफ करने के लिए प्रियोग करें अपने चैरे और गर्दन पर कर्चा दूद लगाएं इसे 10 मिनिट तक सूखने दें उसके बाद चैरे को ताजे पानी से धोलें आप पाएंगे कि आपका चैरा पहले से साफ और गोरा हो चुका होगा वो भी दो मिनिट में दो चम्मच कर्चा दूद लें एक चम्मच शहद और एक चम्मच नीबू मिलाएं इसे साफ चैरे पर लगाएं 10 मिनिट तक चैरे पर इसे छोड़ दें और फिर चैरा दोलें ये पैक एक ब्लीच की तरह काम करता है कच्छे दूद को चाहे बेसन के साथ या फिर मुल्टानी मिट्टी के साथ मिक्स करके लगाएं इससे चैरा प्राकितिक रूप से साहफ होगा दूद में लैक्टिक एसिट होता है जिससे स्किन लाइट बनती है दोस्तों मुझे उमीद है आपको मेरी ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो प्लीज लाइक और सब्सक्रेब जरूर करें धन्यवाद